नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहधी महतो पूर्ण जानकारी को ले करके जिहां आज का हमारा टॉपिक है सिर्फ एक चीकू आपको इन छे अद्भूत फायदों से उत्प्रोत कर देगा चीकू खाओ चीकू एक सदा बहार पेंड होता है जो आज के यूग में लगभग पूरी दुनिया में पाया जाता है अथवा उगाया जाता है अलग देशों में अलग अलग प्रजाति के चीकू पाय जाते हैं भारत वर्ष जैसे विशाल देशों में चीकू की कई सारी प्रजातियां समान्य तह एक चीकू का वजन 100-150 ग्राम तक होता है किन्तु इनका आकार प्रजातियों के अनुसार अलग-अलग हो सकता है आकार प्रकार से आगे बात करें तो चीकू का भारते फलों में एक विशिष्ट स्थान है और संपून देश में समान रूप से और चाव के साथ ख चीपे हुए होते हैं जो हम जाननेंगे आज आखों को सुधारता है जब चीकू के स्वास्ते लावों के बात हो रही है तो इससे पहले कोई और लाव ध्यान में आहीं नहीं सकता चीकू में बहुत ही उत्तम प्रकार का और प्रचुर मात्रा में विटामिन A मिलता है विट चीकू में बहुत है जो पुरानी से पुरानी कब्ज में भी नियमित सेवन किये जाने पर लाव करता है यदि चीकू के साथ पके पपीते का भी सेवन किया जाए और बाद में बहुत थोड़ा सा गुनगुना पानी पिया जाए तो यह प्रियोग बहुत ही उत्तम लाव प्रदान करता है गर्भावस्था में अतियंत लाफकारी होता है गर्भावस्था के समय जरूरी मुख्यतत्व जैसे की कैल्शियम, आयरण, विटामिन बी इत्यादी चीकू में पाए जाते हैं साथ ही इसका विशिष्ट स्वाद गर्भावस्था में होने वाली जी मिचलाने की समस्या का भी समाधान देता है इस प्रकार ये समझा जा सकता है कि यदि गर्भावस्था में नियमित चीकू का सेवन किया जाए तो यह गर्भवती महिला और होने वाले शिशु दोनों को ही मजबूत बनाता है उर्जा का श्रोत चीकू में ग्लुकोज के अवयाव बहुत ही ज्यादा मातरा में पाये जाते हैं जिस कारण से चीकू सेवन किये जाने पर तुरंत ही शरीर को उर्जा की पूर्टी हो जाती है भूख को कम करता है चीकू का एक विशेश गून होता है कि यह भूख लगना कम करता है इसका यह असर 4-5 चीकू खाने के बाद आता है ऐसी अवस्था में यह उन लोगों के लिए विशेश लापकारी हो सकता है जो ज्यादा भूख लगने की वजह से ज्यादा खाते रहते और इस कारण से उनका वजन बढ़ने लगता है यदि वो भूख लगने पर चार से पांच चीकू का सेवन करें तो शरीर में लंबे समय तक उर्जा बनी रहेगी और भूख भी नहीं लगेगी चीकू में ग्लुकोज बहुत ही प्रचूर मात्रा में पाया जाता है जिस कारण से यह मधुमी के रोग्यों में शुगर के लिवल को बढ़ा सकता है अतह मधुमी के रोग्यों को सलाह है कि वो चीकू का सेवन अपने चिकित्सक के परामर्श के अनुसार ही करें आयरुवेद के माध्यम से दी गई यह हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगर अच्छी हो और अच्छी लगी आपको तो जरूर अपने दोस्तों के साथ सेवर करें जिहां दोस्तों तो यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए चीकू के फायदों से रिलेटेड अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बहाद हिमातों पूर्ण जानकारी क को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों